Hello friends, welcome to your YouTube channel SWG study with Gurucools. आज का जो टॉपिक हम पढ़ेंगे that is the OCD, obsessive compulsive disorder, which comes under the chapter psychological disorder. आइए पढ़ते हैं क्या होता है OCD। OCD जिसको कि आप obsessive compulsive disorder बोलते हैं, जो लोग इस प्रॉब्लम से, इस साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर से ग्रसित होते हैं, the people who are suffering from OCD, they are preoccupied with an idea, thought और विद ए बिलीफ। मतलब उनके उसमें एक थॉट एक इनके अंदर एक आइडिया से वो ग्रसित रहते हैं, उनके माइंड में वो आइडिया, वो थॉट चलता ही रहता है एंड वो जितना भी इग्नोर करना चाहें वो नहीं कर पाते हैं। एंड उससे जो एंग्जाइटी उत्पन्न होती है उसको प्रिवेंट करने के लिए वो क्या करते हैं, they perform और carry out a particular activity, जिसकी वजह से क्या होता है कि उनका जो नॉर्मल डे का जो फंक्शनिंग होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है। मतलब वो एंग्जाइटी कम करने के लिए वो काम करते रहते हैं और डेली के जो अपने काम हैं वो नहीं कर पाते हैं। तो बेसिकली इसमें two things are there, one is the obsessive behaviour है and another is the compulsive behaviour. Now obsessive behaviour का मतलब क्या है, inability to stop the thinking. मतलब जो थिंकिंग प्रोसेस हमारे माइंड में चल रहा है उसको हम रोक नहीं पाते, इनेबल हैं, इग्नोर नहीं कर पाते एंड जिसकी वजह से हमें एंग्जाइटी होती है, डिस्ट्रेस होता है। नेक्स्ट है कंपल्सिव बिहेवियर। अब जब हमें एंग्जाइटी होगा, डिस्ट्रेस होगा, तो हम क्या करेंगे, हम नहीं चाहते, we feel unpleasant, तो हम इसको कम करना चाहते हैं। तो उसको कम करने के लिए we perform, the patient performs the behaviour over again and again, repetitive behaviour करते हैं, बार बार करते हैं, उसको बोलते हैं कंपल्सिव बिहेवियर। तो इससे क्लियर हो जाता है what is OCD, obsessive compulsive disorder, जिसमें obsession भी है एंड compulsion बिहेवियर भी है। सो इसमें ये है मेन, कितना भी आप कोशिश कर लें इग्नोर करने की थिंकिंग को, वो नहीं जाती है, वो डिस्ट्रेस करती है, एंग्जाइटी होती है एंड जिसकी वजह से आपको compulsion होता है। एंड ये जो साइकिल है ये विशियस साइकिल चलती रहती है। विशियस साइकिल कैसे चलती है, आइए देखते हैं इस चार्ट को। इस चार्ट में देख सकते हैं कि obsession होता है where you have unwanted distressing thoughts आते हैं, उसकी वजह से आपको एंग्जाइटी होती है। एंग्जाइटी को कम करने के लिए आप क्या करते हो, compulsion, मतलब वो बिहेवियर करते हो, रिपीटेटिव बिहेवियर करते हो एंड उससे temporary relief मिलता है, थोड़ी देर के लिए मिलता है, हमेशा के लिए नहीं मिलता है। एंड फिर से आपको जो है वो थॉट्स आते हैं, फिर से एंग्जाइटी से ग्रसित होते हैं, फिर compulsion, तो ये OCD की साइकिल चलती रहती है। Now symptoms क्या है या फिर एग्जाम्पल कह लीजिए क्या थॉट्स आते हैं, जैसे कि फियर ऑफ Contamination, उनको लगता है कि हम उनके हाथ डर्टी हैं। दे डाउट, उनको डाउट होता है कि मैंने ताला बंद किया अच्छे से किया कि नहीं किया, गैस की नॉब बंद करी अच्छे से नहीं करी, ऐसे डाउट रहते हैं। They need things in the symmetry and order, उनको हर चीज़ ऑर्डर में चाहिए। अगर कोई पेंटिंग थोड़ी सी भी टेढ़ी हो गई है वॉल पे तो वो उसको सही करेंगे।
ना, वो उसको सही किए बिना नहीं बैठ सकते, उनको वो anxiety हो जाएगी। Next, they have the aggressive thoughts, मतलब ऐसे थॉट्स आते हैं कि वो कोई उनको कंट्रोल कर रहा है या उनका कंट्रोल लूज़ हो जाएगा, कोई उनको हार्म कर रहा है, ऐसे उनको थॉट्स आते हैं। They have unwanted thoughts of aggression और maybe of sexual content as well. Now on these examples और सिम्टम्स हम जो है OCDs के टाइप निकाल सकते हैं। OCD के टाइप्स कैसे, जैसे कि Contamination और क्लीनिंग, ये most commonest of the OCD है, जहाँ पे उनको लगता रहता है कि उनके हाथ क्लीन नहीं है, डर्टी हो गए हैं टच करने से और उनको साफ़ करने हैं। नेक्स्ट है checking. Checking is the second most common, क्योंकि Checking बार बार की ताला चेक करेंगे, जैसे कि मैंने अभी बताया। They have problem with the symmetry and arranging, this is another type of OCD जो मैंने अभी बताया था। Intrusive thoughts and rumination, आपको इंट्रूविंग थॉट्स आएंगे, ऐसे थॉट्स क्योंकि आपको वो नॉर्मल दिनचर्या में भी अपने डेली रूटीन को प्रैक्टिस नहीं करने देंगे, पूरा नहीं होने देंगे, आपको वो थॉट्स निरंतर आते रहेंगे। Next is the hoarding. Hoarding क्या है? Hoarding मीन्स कि आपको चीज़ों से इतना लगाव हो जाता है कि आप उनकी पोजेशन हमेशा चाहते हैं। अगर वो जैसे कुछ कूड़ा भी है, आप चाहते हो नहीं वो रहे, कूड़ा भी, डिस्पोजेबल बॉटल भी रखेंगे और पेपर वेस्ट भी रखेंगे, सब कुछ रखेंगे, and you don't want them to go away, that इकट्ठा करते रहेंगे, उसको इकट्ठा करते रहेंगे एक पॉली बैग में किसी चीज़ में। That is called hoarding, which is a type of the OCD. Now पढ़ते हैं, जैसे कि मैंने बताया था कि टू इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है OCD में, एक obsession है, next is compulsion. Obsession किस चीज़ का, कि obsession में क्या होता है कि we have the patient have a repetitive persistent and unwanted thoughts, urges, images, जिसकी वजह से distress और anxiety होता है। आपको बार बार वो थॉट्स आते हैं, हमें persistent लगातार आते रहते हैं, and they are unwanted. Unwanted मतलब आपके डेली लाइफ से कुछ रिलेट नहीं करता है एंड आप उसको इग्नोर नहीं कर पाते हो, अवॉइड नहीं कर पाते हो, और to get rid of it आप चाहते हो कि ये एंग्जाइटी और डिस्ट्रेस किसी भी तरीके से हट जाए, तो आप एक कंपल्सिव बिहेवियर करते हो। कंपल्सिव बिहेवियर मतलब कोई एक्शन करते हो, कोई रिचुअल करते हो जिससे कि वो कम हो जाए। एंड ये जो ऑब्सेसिव थॉट्स हैं, बेसिकली जो थॉट्स हैं ये इंट्रूड करते हैं आपकी थिंकिंग चैनल में कि आप कुछ और सोच ही नहीं पाते जब तक वो थॉट को आप रिजॉल्व नहीं करोगे, है ना, एक कंपल्सिव बिहेवियर नहीं कर दोगे तो आप कुछ और नहीं कर पाते। तो जिसकी वजह से you are unable to do other things which are important for you. So ये जो obsession है they comes to the theme, ये थीम में आते हैं। थीम जैसे फियर ऑफ Contamination हो गया, जो मैंने अभी डिस्कस किया था, जैसे कि fear of contamination by touching the object, doubts जो हमने अभी बताया था, intense stress when objects aren't in order, मतलब अगर चीज़ें ऑर्डर नहीं होंगी, व्यवस्थित ढंग से नहीं होंगी, अरेंज नहीं होंगी अकॉर्डिंग टू देम, तो वो परेशान हो जाते हैं। उनको ऐसी इमेजेस आते हैं कि उन्होंने गाड़ी जो है क्राउड में दे मारी है, ऐसी डिस्टर्बिंग सी इमेजेस उनको थॉट्स आते हैं। They feel thoughts about shouting obscenities और एक्टिंग इनअप्रोप्रिएटली इन पब्लिक। उनको ऐसे थॉट्स आते हैं कि वो जो है गलत तरीके से, गंदे तरीके से पब्लिक में एक्ट कर रहे हैं inappropriately. They have that thoughts of unpleasant sexual images as well. तो ऐसी थॉट्स जो है इससे ऑब्सेस्ड होते हैं patients, that is the obsessed behaviour. अब obsession की वजह से, जैसे मैंने साइकिल में बताया था, उनको क्या करना पड़ता है, एक्शन करते हैं। That is मतलब वो कंपेल्ड किए जाते हैं, they are driven, इसलिए उसको बोला जाता है compulsion सिंड्रोम। वो रिपीटेटिव बिहेवियर करते हैं, बार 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 जाके हैंड वॉश करते हैं and they are driven to perform. So any repetitive behaviours को क्या कहा जाता है, compulsion किया जाता है। एंड ये क्यों करते हैं, to reduce the anxiety and stress. And important वाली बात यह है कि temporary relief देते हैं, not the permanent relief नहीं देते हैं। और फिर से जो है उनको वो obsessions आने लग जाती हैं। And these obsessions works in the themes. इनकी टिपिकली थीम्स होती है। थीम्स जैसे कि वॉशिंग एंड क्लीनिंग, उनको थॉट्स क्या आता है, obsession किसका होता है, डर्टी हैंड्स का, तो वो क्या करते हैं, वॉशिंग एंड compulsion क्या हो जाता है, वॉशिंग एंड क्लीनिंग, Checking हो गया, counting हो गया, ऑर्डरलीनेस हो गया, following a strict routine and demanding the reassurance. मतलब अगर आप एक स्ट्रिक्ट रूटीन फॉलो करते हो और रीएश्योरेंस मिलता है, तब जो है इन सब बिहेवियर में कुछ सुधार आ सकता है। नहीं तो washing, cleaning, checking, counting and orderliness, these are the themes जिसके बेसिस पे obsession पेशेंट्स में देखा जाता है। जैसे कि they will hand wash till the skin become raw, मतलब तब तक करते रहेंगे जब तक उनकी खाल निकल नहीं जाती। They will keep on checking the door, her 5 minute में, हर 2 मिनट में डोर्स को चेक करते रहेंगे फॉर the locks, and bar bar stove के नॉब्स को चेक करते रहेंगे कि लीक तो नहीं हो रही है, गैस तो लीक नहीं हो रही है। They will keep on counting certain patterns, bedsheet पे या टावल पे कहीं पे भी पैटर्न उनको दिखेंगे तो काउंट करते रहेंगे 1 2 3 4 5 6, and they will keep on counting. Silently कोई प्रेयर, कोई वर्ड, कोई फ्रेज बोलते रहेंगे, लिप्स मतलब उनको लिप्स मूव करते रहेंगे, कुछ भी वर्बलाइज करते रहेंगे, अपने चीज़ों को अरेंज करते रहेंगे, कभी इधर करेंगे कभी ऐसे करेंगे। तो these are the repetitive actions और behaviours which a person is compelled when they are obsessed with certain theme of thoughts. तो मतलब पहले obsession होता है and then compulsion होता है। तो फर्स्ट स्टेप is, अब ऑब्वियसली आइडियाज आएंगे तभी आप कुछ बिहेव कर पाओगे।
And the severity, OCD actually teen age से ही शुरू हो जाती है, यंग अडल्ट्स में देखी जाती है, बट कभी कभी चाइल्डहुड में भी देखी गई है, बट रेयरली देखी गई है। एंड सिम्टम्स वेरी करते हैं सिवियरिटी से, मतलब थ्रू आउट लाइफ ये चलते रहते हैं, चेंज भी हो जाते हैं, बट जैसे जैसे एक्सपीरियंस होता है और बड़े होते जाते हैं तो वर्स ही हो जाते हैं। And specially when they are under the stress, जब स्ट्रेस होता है डेफिनेटली स्ट्रेस में तो और ट्रिगर्ड हो जाते हैं symptoms. And it is considered as a life long disorder with mild to moderate symptoms, मतलब आजीवन रहते हैं, थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट काउंसलिंग वगैरह हेल्प कर सकते हैं, बट now and then ये इनके जो सिम्टम्स अपीयर होते रहते हैं एंड जिसकी वजह से वो अपनी लाइफ पोटेंशियली नहीं जी पाते हैं, because time उनका सारा इन्हीं चीज़ों में कंज्यूम हो जाता है, यही सोचते हैं, ऑब्सेस्ड होते हैं, फिर वो अपने कंपल्सिव बिहेवियर कर देते हैं एंड it become disabling, मतलब बिल्कुल डिसेबल्ड से वो हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी पूरी रूटीन जो है, लाइफ जो है, इसी के इर्द गिर्द घूमती रहती है। तो friend, this was about the OCD। I hope मैं आपको टॉपिक क्लियर कर पाई हूँ और आपके एग्जाम्स के लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं और आप चाहते हो मैं आपके लिए ऐसी बनाती रहूँ तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, मुझे मोटिवेट कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाती रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।